नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम इस कपड़े का यूज़ करेंगे और इसे क्विल्ट कर लिया है। सिंपल सा अस्तर यूज़ किया है, सेंटर में फोम डाला है। और इसका नाप मैं आपको बता देती हूँ, टेन बाय फाइव इंचज़ के दो पार्ट हैं। ऊपर से आपको राउंड शेप दे देना है हल्का सा। तो दोनों पार्ट हमने इसी नाप से कट किए हैं और ये देखिए यहाँ पे मैंने अस्तर भी कट किए हैं इसी के नाप से, जिसमें मैंने ऊपर की ओर मेन कपड़ा अटैच किया है और यहाँ पे सेंटर में नॉचिस लगाया है। और ये जो दो पार्ट हमने कट किए हैं अस्तर के, उसमें भी सेंटर में नॉचिस लगाया है, ये देखिए। और ऊपर की ओर हमने ये जोड़ लगाया है मेन कपड़े का। अब हम ये स्ट्रिप लेंगे 17 बाय 1.5 इंचेस की है, इसमें भी हम नॉचिस लगा लेंगे सेंटर में। आपको यहाँ पे नॉचिस लगाने हैं, दोनों में सेम तरीके से नॉचिस लगा लीजिए। तो नॉचिस लगाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नॉचिस को मिलाते हुए आपको stitch करना है यहाँ तक, और सेम वही दोनों साइड आपको stitch कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने दोनों साइड stitch कर लिया। आप ऊपर का नाप लेके जिप कट कर लीजिए और उसमें भी आप सेंटर में मार्क करके अटैच कर लीजिए। और यहाँ पे जोड़ लगाया, सेम वही तरीके से दूसरी साइड भी आप जोड़ लगा दें और ये जो खुला है वो भी जोड़ लीजिए। अब आपको क्या करना है, इसे ऐसे सीधा कर लीजिए। सीधा करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें नहीं रखना है, लेकिन हमें क्या करना है, ये ये जो है वो ऐसे नहीं रखना है आपको, ऐसे पूरे राउंड में। यहाँ पे क्या करना है आपको, ये जो नॉचिस है वहाँ पे ऐसे रखना है, ऊपर की ओर रखना है और जिप तक ही हमें stitch करना है। फिर इसे सीधा कर लीजिए और यहाँ पे ऐसे पकड़ते हुए जहाँ पे हमने जोड़ लगा लगाया है वहाँ से लेके यहाँ तक stitch कर लीजिए। तो ये देखिए ऐसे हमें रेडी करना है ऊपर से। तो इसी तरीके से हमने दो पार्ट रेडी कर लिए हैं, देख सकते हैं आप। अब आपको क्या करना है, एक बॉर्डर लेना है ये। अब आपको 9.5 बाय 3 इंचज़ का ये बॉर्डर लेना है। इसे सेंटर में से कट कर लीजिए और यहाँ पे आपको जिप लेनी है। जिप को ऐसे उल्टा रखिए और stitch कर लें। फिर आपको प्रेस stitch करनी है। प्रेस stitch करने के बाद दूसरी साइड सेम वही तरीके से आपको अटैच करना है, यहाँ पे stitch करना है और फिर प्रेस stitch करनी है। तो अब ये रेडी हो गया है। इसे आपको क्या करना है, यहाँ से जिप खोल लीजिए, इसे फोल्ड करें और इस तरीके से यहाँ पे अटैच कर लीजिए और नीचे की ओर से आपको इसे पीछे पुश कर लेना है, फिर stitch करना है। तो ये देखिए हमने stitch कर लिया। अब दूसरी साइड से हम वही तरीके से आपको करना है, जिप को ओपन कर लेना है। ये जो जिप है इसे ओपन कर लीजिए, इसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे stitch कर लें। stitch हो गई है। अब हमें एक और बॉर्डर लेना है जिसका नाप मैं आपको बता देती हूँ, सेवनटीन बाय थ्री इंचज़ से। अब आपको यहाँ पे ये जो सेंटर में हमने बॉर्डर अटैच किया है जिप वाला, वहाँ पे इसे जोड़ लीजिए stitch करके। ये हो गया। अब इसे ऐसे घुमाते हुए यहाँ से stitch करते जाइए। अब दूसरी साइड देखिए यहाँ तक आपको stitch करना है। ये stitch हो गया है। अब आप ये जिप वाला पार्ट इसे जोड़ लीजिए stitch करके। तो ये देखिए ये हो गया और यहाँ पे कॉर्नर पे खुला था वो भी हमने जोड़ लिया। अब ऊपर का ऐसे फोल्ड कर लीजिए और यहाँ से लेके यहाँ तक आपको stitch कर लेना है। तो ये stitch हो गया और हमारा मल्टीपर्पज़ ऑर्गेनाइज़र रेडी हो गया है, जिसमें हमने बॉर्डर लगाया है, इसीलिए बहुत सारे पेस है और बहुत सारा सामान इसमें आप अपने हिसाब से बहुत कुछ रख सकते हैं। तो आपको ये आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए हो तो SCRIBE ज़रूर कर देना। मिलते हैं ऐसे नए आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।